Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, इस वीडियो में मैं आपको आज बताऊंगा Azure Bastion Service के बारे में। तो बेसिकली Azure Bastion Service क्या है, सिंपल सी लैंग्वेज में बताऊं तो Azure Bastion Service जो है एक fully managed platform as a service है। ये पैस सर्विस का पार्ट है जो कि आपके वर्चुअल नेटवर्क के अंदर प्रोविज़न होता है। अब बैस्टन सर्विस अभी नॉर्मली हम क्या करते हैं, कोई भी वर्चुअल मशीन का अगर हमें आरडीपी लेना हो तो हम एमएसटीएससी मारते हैं, राइट। अगर हमें लिनक्स मशीन का अगर रिमोट लेना हो तो हम एसएसएच के थ्रू कनेक्ट करते हैं, राइट। लेकिन एसएसएच कनेक्ट करने के लिए आपको जो है एक अलग से पुटी एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ती है और आरडीपी लेने के लिए आपको एमएसटीसी एक एप्लीकेशन चाहिए, राइट। लेकिन Azure Bastion Service एक ऐसी सर्विस है जो आपके वर्चुअल मशीन, अपने वर्चुअल मशीन को डायरेक्टली जो है पोर्टल के ऊपर ही, वेब ब्राउज़र के ऊपर आप एक्सेस कर सकते हो ओवर टीएलएस। तो टीएलएस का मतलब क्या है, ट्रांसपोर्ट लेयर सिक्योरिटी, यानी कि टीएलएस क्या है, आपका एसएसएल का एक तरह से सक्सेसर है। और एसएसएल क्या होता है, आपका सिक्योर सॉकेट लेयर, ओके। तो यानी कि टीएलएस क्या है, एक एडवांस सिक्योरिटी फीचर है जो कि सक्सेसर है आपका एसएसएल का, ओके। अब इसके कुछ बेनिफिट्स हैं, कुछ फीचर्स हैं, जैसे कि RDP and SSH directly in portal, यानी कि आपको अलग से एमएसटीएससी लेने की ज़रूरत नहीं है या अलग से आपको पुट्टी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। अपने मशीन को कनेक्ट करने के लिए डायरेक्टली जो है Azure पोर्टल पे आप इसको कनेक्ट कर सकते हो, ब्राउज कर सकते हो यूजिंग अ वेब ब्राउज़र। दूसरा ये है कि रिमोट सेशन आप ले सकते हो ओवर द टीएलएस, यानी कि टीएलएस जैसे कि मैंने बताया ट्रांसपोर्ट लेयर सिक्योरिटी होता है जो कि आपका एसएसएल का सक्सेसर है। आपको इसमें अलग से आरडीपी एसएसएच लेने की ज़रूरत नहीं है, ओके। इसमें तीसरा इसका फीचर क्या है कि इसमें आपको पब्लिक आईपी की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मली हम क्या करते हैं, अगर हमें अपने वर्चुअल मशीन को कनेक्ट करना है यूजिंग अ पब्लिक आईपी तो हम उसको पब्लिक आईपी देते हैं, राइट, जो कि आपका ओवर द इंटरनेट आपका वर्चुअल मशीन को कनेक्ट करता है और वो जो है आपका सिक्योर नहीं रहता है, यानी कि कोई भी उसको एक्सप्लॉइट कर सकता है, उसको हैक करने की कोशिश कर सकता है। चौथा इसमें क्या है फीचर कि आपको इसमें नेटवर्क सिक्योरिटी ग्रुप भी मैनेज करने की ज़रूरत नहीं, यानी कि नॉर्मली हम क्या करते हैं, अपने वर्चुअल मशीन को सिक्योर करने के लिए हम नेटवर्क सिक्योरिटी ग्रुप लगाते हैं। नेटवर्क सिक्योरिटी ग्रुप का मैं आने वाले वीडियोस में बताऊंगा, बट फिलहाल इतना समझ लीजिए कि नेटवर्क सिक्योरिटी ग्रुप हम अपने वर्चुअल नेटवर्क में जो भी वर्चुअल मशीन है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हम नेटवर्क सिक्योरिटी ग्रुप लगाते हैं, ताकि हम जो भी पोर्ट्स हैं अपने हिसाब से, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से अलाउ और डिनाई कर सकें। तो बैस्टन सर्विस इनेबल करने के बाद आपको एनएसजी की भी ज़रूरत नहीं है, कोई पोर्ट ओपन करने की ज़रूरत नहीं है, कोई पोर्ट ब्लॉक करने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो है बाय डिफ़ॉल्ट ऑलरेडी प्रोटेक्टेड रहता है क्योंकि आपका ओवर टीएलएस ये रिमोट सेशन होता है, ओके। अगला है आपका प्रोटेक्टिंग अगेंस्ट पोर्ट स्कैनिंग, यानी कि जैसे कि मैंने बताया कि आपको वर्चुअल मशीन पे जो है आपको कोई पब्लिक आईपी लगाने की ज़रूरत नहीं है, तो आपका बाय डिफ़ॉल्ट जो है ये प्रोटेक्ट रहता है, कोई आपकी वर्चुअल मशीन को एक्सप्लॉइट नहीं कर सकता है और आप अपनी वर्चुअल मशीन को एक्सपोज भी नहीं कर रहे हो बिकॉज आप उसमें पब्लिक आईपी डाल ही नहीं रहे हो, ओके। और लास्ट में है इसका कि protect against zero day exploitation, okay.
तो गाइज़ ये था Azure virtual machine sorry Azure Bastion service का ओवरव्यू। चलिए अब हम चलते हैं, इसको डेमो करके दिखाते हैं। तो मैं जाता हूँ पोर्टल पे और मैं सबसे पहले एक वर्चुअल मशीन को ऐड करता हूँ यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर ऐड वर्चुअल मशीन पे क्लिक करता हूँ और मैं एक नया रिसोर्स ग्रुप बना देता हूँ। पहले एक बार देख लेता हूँ, नहीं बना है, नया बना देता हूँ, संदीप रावत करके। ओके करता हूँ। वर्चुअल मशीन का नाम देता हूँ V M zero zero one, same east U S में रहने देता हूँ और मैं इसको 2012 दे देता हूँ और इसको टू we C P U दे देता हूँ, Azure यूज़र यूज़र दे देता हूँ और पासवर्ड सेट कर देता हूँ और यहाँ पर भी कंफर्म पासवर्ड कर देता हूँ। ओके, और अब यहाँ पर आप जादू देखिए। नॉर्मली अभी तक मैंने जो भी वर्चुअल मशीन के टॉपिक में बताते हैं, यहाँ पर मैंने R D P port three three eight nine enable किया था। मैं इस बार इसको यहाँ पर नन कर रहा हूँ, यानी कि मैंने अभी आर डी पी का three three eight nine port open ही नहीं किया है। तो आप सोच रहे हो कि मैं आर डी पी कैसे लूँगा, तो Azure Bastion service का यही मैजिक है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ आगे। नेक्स्ट करता हूँ, बाय डिफ़ॉल्ट सब रहने देता हूँ। नेटवर्किंग में ऑटोमेटिकली इसने वर्चुअल नेटवर्क क्रिएट कर दिया है और यहाँ पर पब्लिक आईपी भी क्रिएट कर रहा है, तो मैं पब्लिक आईपी यहाँ पर नन कर देता हूँ। मुझे पब्लिक आईपी भी से भी कनेक्ट नहीं करना है। नेटवर्क सिक्योरिटी ग्रुप मैं नन कर देता हूँ फिलहाल और नेक्स्ट करता हूँ और इसको बूट डायग्नोस्टिक ऑफ कर देता हूँ और डायरेक्ट रिव्यू प्लस क्रिएट पे क्लिक करता हूँ और उसके बाद इसको मैं क्रिएट करता हूँ। ओके, तो गाइज़ ये कुछ एक से दो मिनट के आसपास का टाइम लेगा। मैं तब तक के लिए वीडियो को पॉज करता हूँ। ओके गाइज़, मेरा वर्चुअल मशीन बन चुका है। मैं गो टू रिसोर्स पे जाता हूँ और ये मेरा वर्चुअल मशीन रेडी हो गया है। अब इसमें जो है ना तो हमने three three eight nine port open कर रखा है, ना ही इसमें पब्लिक आईपी है। तो अब कनेक्ट करें कैसे, कनेक्ट करें तो कैसे करें, राइट। प्राइवेट आईपी से हम कनेक्ट कर नहीं सकते हैं क्योंकि हमें पॉइंट टू साइट कॉन्फ़िगर करना नहीं है। ओके, वर्चुअल नेटवर्किंग का टॉपिक ऑलरेडी मैं कवर कर चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखा है तो आप देखिए ज़रूर। ओके, तो अब इसका एक बेस्ट सॉल्यूशन है जो कि सिक्योर सॉल्यूशन है कनेक्ट करने का without public IP, without opening a port of three three eight nine। वो क्या है, आप कनेक्ट पे क्लिक कीजिए, यहाँ पर आप बैस्टन पे क्लिक कीजिए और बैस्टन पे आपका जो है ये ऑप्शन आता है, यहाँ पर आप यूज़ बैस्टन पे क्लिक कीजिए। तो यूज़ बैस्टन पे क्लिक करने के बाद ये बोलता है कि भाई एक सबनेट बनाओ, किस नाम से, Azure bastion सबनेट के नाम से। तो चलिए मैं इसी नाम से इसको कॉपी करता हूँ और वर्चुअल मशीन के ओवरव्यू में जाता हूँ और यहाँ से अपने वर्चुअल नेटवर्क पे जाता हूँ और यहाँ पर वर्चुअल नेटवर्क में जाने के बाद सबनेट पे जाता हूँ और ऐड सबनेट पे करता हूँ और यहाँ पर मैं सेम वही पेस्ट करूँगा और मैं इसको ओके पे क्लिक कर दूँगा।
तो गाइस अब ये देखिए यहाँ पर एरर इसने फेंका मुझे। अब एरर क्यों फेंका? क्योंकि मेरे पास जो है एडिशनल सबनेट बनाने के लिए रेंज ही नहीं बचा है मेरे पास। वो मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ एड्रेस स्पेस पे जाऊँगा तो ये देखिए मेरा जो एड्रेस स्पेस है वो है ही टोटल 24 सी I D R का, और जबकि मेरा जो सबनेट है यहाँ पर वो 24 सी I D R पूरे 250 अवेलेबल I Ps मेरे पूरे यूटिलाइज हो चुके हैं। तो मेरे पास अभी बचा ही नहीं है कि एड्रेस स्पेस ही नहीं बचा है कि मैं और एक और सबनेट बना सकूँ। तो गाइज़ ये जानबूझ के मैंने स्टार्टिंग में नहीं बताया ताकि आपको यहाँ पर मैं फिर से दिखा सकूँ कि क्या एरर आ सकता है। और इसमें आपको एक तरह से आपके लिए लर्निंग क्या है कि जब भी आप वर्चुअल नेटवर्क बनाओ आप हमेशा एक सबसे बड़ा वाला एड्रेस स्पेस चूज़ करो, यानी कि फॉरवर्ड स्लैश सिक्सटीन हो गया, फॉरवर्ड स्लैश एटीन वाला जो सबनेट स्पेस है या सी I D R है, आप वो यूज़ करो ताकि आप उस एड्रेस स्पेस को मल्टीपल सबनेट्स में ब्रेक कर सको। तो गाइज़ ये मैं ऑलरेडी अपने वर्चुअल नेटवर्क के टॉपिक में कवर कर चुका हूँ, बट इस टॉपिक में आपको बताना ज़रूरी था ताकि आपको पहले से आप जब ये वीडियो देख के लैब करो तो आप पहले से प्रिपेयर रहो कि हाँ भाई आपको वर्चुअल नेटवर्क में एड्रेस स्पेस बहुत बड़ा देना है। तो चलिए गाइज मेरे को अभी फिर से एक काम करता हूँ, मैं इस वर्चुअल मशीन को पूरे रिसोर्स ग्रुप को डिलीट कर देता हूँ और फिर से जो है मैं अब एक काम करूँगा, पहले वर्चुअल नेटवर्क बनाऊँगा जो कि मेरा एड्रेस स्पेस रहेगा फॉरवर्ड स्लैश सिक्सटीन का, और उसके बाद बाकी के मैं उस एड्रेस स्पेस को छोटे-छोटे सबनेट्स में ब्रेक करूँगा। तो मैं इस इंफ्रास्ट्रक्चर को रेडी कर लेता हूँ, तब तक के लिए मैं वीडियो को पॉज करता हूँ फिर से। तो गाइज़ मेरा इंफ्रास्ट्रक्चर रेडी हो चुका है। मैंने इस बार क्या किया, सबसे पहले मैंने वर्चुअल नेटवर्क बनाया है। मैं वर्चुअल नेटवर्क पे जाता हूँ और इस बार मैंने यहाँ पर एड्रेस स्पेस 16 का दिया, यानी कि मेरे पास अराउंड 65,000 आईपी अवेलेबल है और उसमें एक डिफ़ॉल्ट सबनेट बना है 24 का जिसमें 250 अवेलेबल आईपीएस दिखा रहा है। ओके, उसी तरह मैंने वर्चुअल मशीन भी बना दिया है और मेरा वर्चुअल मशीन इस मेरे वर्चुअल नेटवर्क को कनेक्ट है। यहाँ पर आप कनेक्टेड डिवाइस में देख सकते हैं मेरा वर्चुअल मशीन का निक कार्ड ने जो आईपी एड्रेस है वो यहाँ से ले लिया है। तो ये मेरा वर्चुअल मशीन है, राइट। अब मैं बैस्टन सर्विस कॉन्फ़िगर करता हूँ। यहाँ पर कनेक्ट पे जाके बैस्टन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर यूज़ बैस्टन पे क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पर मुझे बोलेगा कि आप जो है एक सबनेट बनाओ, तो मैं इस सबनेट को कॉपी करता हूँ और यहाँ पर ये बोल रहा है कि देखो आप एक सबनेट बनाओ इस नाम से और आप मिनिमम प्रीफिक्स जो है एटलीस्ट 27 का दो। ओके, तो मैं अब इसको कॉपी कर देता हूँ और इसको मैं वर्चुअल नेटवर्क पे जाता हूँ, सबनेट्स पे जाता हूँ और यहाँ पर ऐड सबनेट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर इसको पेस्ट कर देता हूँ। मेक श्योर कि सेम नेम ही रहना चाहिए, जो नेम इसने यहाँ बाय डिफ़ॉल्ट दिया है, इसके अलावा और कोई नेम नहीं लेगा वो। Okay, by default address range इसने चूज़ कर लिया ऑटोमेटिकली। मैं 24 का ही रहने देता हूँ क्योंकि मुझे लैब करना है और ओके करता हूँ। <clears throat> तो मेरा जो है यहाँ पर एक सबनेट और ऐड हो चुका है, Azure bastion सबनेट। ओके, अब मैं वापस से जाता हूँ ओवरव्यू पे और कनेक्ट पे जाके बैस्टन पे जाता हूँ और मैं इसको यूज़ bastion करता हूँ और यूज़ bastion में जाके ये अभी भी एरर दे रहा है, राइट। तो मतलब ये जो है सेटिंग रिफ्रेश नहीं हुई है। तो मैं एक बार इसको पूरे पेज को रिफ्रेश कर देता हूँ और फिर से मैं कनेक्ट पे जाके bastion पे क्लिक करता हूँ। ओके, तो ये वापस बाय डिफ़ॉल्ट आ गया है। मैं वापस कनेक्ट पे जाता हूँ, bastion पे जाता हूँ, यूज़ bastion करता हूँ और अब इसने मेरे को एरर नहीं फेंका। क्यों? क्योंकि इसने डिटेक्ट कर लिया है कि मेरा इस वर्चुअल नेटवर्क में मेरा ये सबनेट बना हुआ है। ओके, तो ये मेरा हो गया है। अब यहाँ पर <clears throat> जो है पब्लिक आईपी बोल रहा है। आपको याद होगा मैंने वर्चुअल मशीन क्रिएट करने के टाइम पे ना तो मैंने पब्लिक आईपी दिया हुआ वर्चुअल मशीन को, ना ही मैंने 3389 पोर्ट ओपन किया है इस केस में। तो हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है। तो ये जो पब्लिक आईपी है दोस्तों, ये पब्लिक आईपी वर्चुअल मशीन को नहीं है, ये पब्लिक आईपी जो है आपके bastion service को क्रिएट करने के लिए बोल रहा है। तो चलिए मैं यहाँ पर public IP name by default इसने चूज़ कर लिया है और बाकी रिसोर्स ग्रुप वेरीफाई कर लूँगा और इसको मैं करता हूँ क्रिएट। ओके, तो ये क्रिएट होने में कुछ दो से तीन मिनट का टाइम लेगा, तब तक के लिए मैं वीडियो को पॉज करता हूँ। सो गाइज़, मेरा Azure Bastion service enable हो चुका है, डिप्लॉय हो चुका है और इसने अराउंड पाँच मिनट का टाइम लिया है। और जैसे ही क्रिएट हुआ तो मेरा ये पेज ओपन हो गया। ओके, तो ये पेज में जाने के लिए आप वापस से ओवरव्यू पे जा सकते हैं और ओवरव्यू पे जाके कनेक्ट पे क्लिक करके bastion पे भी क्लिक कर सकते हैं। और you okay, ये शायद रिफ़्रेश नहीं हुआ है तो मैं इसको एक बार रिफ़्रेश कर देता हूँ और मैं वापस से कनेक्ट पे जाता हूँ, bastion पे जाता हूँ। तो ये देखिए, ओके, अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड डालूँगा। और ये देखिए अभी यहाँ पर जाके पासवर्ड डाल दिया, पासवर्ड डाल दिया, कनेक्ट पे क्लिक करता हूँ तो ये देखिए मेरा अलग से एक टैब ओपन हो गया है जिसमें मेरा ये Azure virtual machine मैं कनेक्ट कर लिया है। ओके, तो ये अभी कनेक्ट होगा। ये देखिए connecting to Bastion host, allow करो आप इसको और ये आपका वर्चुअल मशीन ब्राउज़र के ऊपर ओवर the TLS आपका जो है सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। तो गाइस, जैसे कि मैं बार बार बोल रहा हूँ, मैंने इस वर्चुअल मशीन पे ना तो three three port three three eight nine port open किया है, ना ही मैंने इसको पब्लिक आईपी दिया है। जो bastion service क्रिएट करने के टाइम पे पब्लिक आईपी दिया था वो इस bastion service को दिया था, ना कि इस वर्चुअल मशीन को। ओके, तो हमारा bastion मशीन जो है, सॉरी, हमारा जो वर्चुअल मशीन है यूजिंग bastion service आप जो है ब्राउज़र के ऊपर एक्सेस कर सकते हैं और ये बहुत ही सिक्योर मेथड है। इसमें आपका पब्लिक आईपी नहीं लगा हुआ है, नहीं असाइन है वर्चुअल मशीन को, और आपका सिक्योरली जो है आप एक्सेस कर सकते हो bastion service के थ्रू। ओके, तो गाइज ये था Azure Bastion service का डेमो। इसका कुछ प्राइसिंग भी है जो कि आप माइक्रोसॉफ्ट के डॉक्यूमेंटेशन में चेक कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर रीजन के हिसाब से दे रहा है कि Azure bastion service का प्राइसिंग क्या है, बारह रुपये के आसपास पर आवर के हिसाब से bastion service है और आप एक bastion service एक वर्चुअल मशीन को ही दे सकते हो, यानी कि एक bastion मशीन, bastion service आप मल्टीपल वर्चुअल मशीन के साथ कनेक्ट नहीं कर सकते हो। एक वीएम को कनेक्ट करने के लिए एक bastion service आपको क्रिएट करना पड़ेगा। ओके, तो गाइज़ ये था आज के डेमो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ सब, सब, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए अगर आपने नहीं किया अभी तक तो। और कुछ भी अगर आपको लगता है कि मैंने मिस किया है या कुछ मिस इन्फॉर्मेशन दिया है तो आप प्लीज़ ज़रूर जो है कमेंट कीजिए। ऑब्वियसली मैं उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करूँगा। So guys thanks for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।